दुनिया कई अध्वत चीजों से भरी पड़ी है जहां कुछ आविश्कार इनसान ने किये हैं जबकि कुछ प्रकरती की देन है इनसान लंबी समय से अपनी जरुरतों की अनुसार नई मशीनों और आधुनिक चीजों का निर्माण करता रहा है ट्रेन, हवाई जहाज, मोबाइल फोन और कार जैसी चीजें इस सबात का उधारण है रोजमाला की जिन्दगी में बढ़ती टेकनलोजी की उप्योग ने हमें इन चीजों का आधी बना दिया है इससे हमारी लाइफ आसान तो ही है साथी सुरक्षित भी हो गई है आज हमें फोन कॉल की मदद से अपने दूर बैठे किसी भी व्यक्ति से बात कर सकते है लेकिन क्या आपने कभी सोचा है कि गोली की रफतार से भी तेज इन चीजों को कैसे बनाये जाता है क्या आपने कभी सोचा है कि लोहे से बनी बड़ी बड़ी संचनाओं और चीजों को सही आकार कैसे दिया जाता है शायद नहीं क्योंकि आज की बिजी लाइफ में हमारे ध्यान वश्तू की निर्मान शैली पर नहीं जाता तो आएए जानते हैं दुनिया की पांच ऐसी चीजों के बारे में जिनने अमेजिंग मौडन टेकनोलोजी की मदद से तयार किया गया है हाई दोस्तों मैं हूँ शिबराम सेंग और आप देख रही हैं रिसर्च देवी इंडिया तो चलिए शुरू करते हैं ड्रीम ग्लास एयर एक परसनल सिनेमा की रूप में काम करता है अभी तक आपने 2D और 3D फिल्मों का आनंद उठाने के लिए चश्मा पहना होगा लेकिन ड्रीम ग्लास एयर आपको चश्मे के भीतर एक दूसरी दुनिया में ले जाने का काम करता है इस चश्मे को पहन कर आपको कोई फोन चलाने की जरूरत नहीं पड़ेगी बस ड्रीम ग्लास पहन लीजिए और अपनी पसंद की मूबी या शो का मज़ा उठाईए इस ग्लास में 100 इंच की स्क्रीन देखने की सुविधा होती है या डिवाइस बिलकुल हैंड फ्री और आरामदाइक होती है इस डिवाइस के जरीए आप कहीं भी और कभी भी बैट कर टीबी, गेम या मूबी का लुफ्थ उठा सकते हैं दिल्चस्प बात ये है कि सामने वाली व्यक्ति को ये पता भी नहीं चलेगा कि आप चश्मे के अंदर थेटर का आनन्द उठा रही हैं मॉडर्ण टेकनोलोजी से बना ये ड्रेम ग्लास भीड भड़ वाली जगहें में एंटेटेन्मेंट करने का काफी अच्छा विकल्प है आपने अपने आसपास लोहे या स्टील से बनी कई चीज़े देखी होंगी दरसल इस काम को आसान बनाने के लिए स्टील की फॉर्जिंग मशीन यानि हैमर प्रक्रिया का सहर लिया जाता है ये मशीन एक बड़े हतोड़ी की तरह काम करती है और लोहे को पीट पीट कर उसे सही आकार प्रदान करती है इस से प्रक्रिया में लोही को बेहत गर्म किया जाता है फिर जब लोहा गर्म होकर सुनहरी या नारंगी रंक हो जाता है तब उस पर फॉर्जिंग मशिन के जरिये हतोड़ा चलाया जाता है ऐसा करने से कुछी देर में लोहा अपना सही आकार ले लेता है लेकिन ये काम काफी जोखिम भरा और मुश्किल होता है इसलिए इस काम को सुरक्षा निगरानी में एक्स्पिरियेंस लोग करते हैं फॉर्जिंग प्रक्रिया के दोरान लोहा इतना गर्म और चमकदार होता है कि उसकी रोशनी से आपकी आँखें खराब हो सकती है इसलिए इस काम को करने वाले लोगों को सुरक्षा के लिहास से कपड़े, जूते और चश्मे दिये जाते है अरकूप हाउस आपने जमीन पर तो बहुत सारे घर देखे होंगे और उनमें से ही किसी एक घर में आप रहते भी होंगे लेकिन क्या आपने कभी पानी में तैरती हुए घर की सेर की है जी हाँ, पानी में चलने फिरने वाला ये घर modern technology का ही एक नमूना है ये हाउस बोट अपने आप में बिहद अधभुत है मियामी में मौझूद इस हाउस बोट में living room, 4 bedroom, रसोई, छट और बालकनी का एक बड़ा हिस्सा मौझूद है आप इसमें रहते हुए पानी की सेर कर सकते हैं और आपको कहीं जाने के लिए घर छोड़कर जाने की भी जरुरत नहीं पड़ेगी अरकूप हाउस में रहने के लिए booking की सुबधा उपलब्द है इसी next generation floating house के नाम से भी जाने चाता है इस हाउस बोट को बनाने का मकसद लोगों को पानी के बीच लगजरी घर का एहसास देना है साथ ही ये बाड और तूफान जैसी मुसिवतों को जिलने की ताकत रखता है अगर समुद्र के बीच आपको कोई तूफान घिर ले तो आप घर के अंदर सुरक्षित रह सकते हैं आपने सड़क पर बड़े-बड़े गड़े तो जरूर देखे होंगे जिसकी वज़े से कई बार भयानक एक्सिडेंट भी हो जाते हैं गड़े भरी सड़क पर वहां चलाना भारत में भले ही आसान हो लेकिन दूसरे देशों में इसे गंभीर समस्या की रूप में देखा जाता है इसलिए वहां के गड़े द्रुगटना होने से पहले ही भर दिये जाते हैं अमेरिका में सड़क के गड़ों को भरने के लिए काफी आसान तरीक आपनाया जाता है यहां रूड पैच यानि एक तरह की शीट को बिचा कर गड़े तुरंत गायब कर दिये जाते हैं इससे प्रक्रिया में ज्यादा समय नहीं लगता और कोई द्रुगटना भी नहीं होती रूड पैच प्रक्रिया के दोरान गड़े वाली जगे पर कंक्रीट का मिश्रण भर दिये जाता है फिर उसके उपर पैच बिचा दिये जाते हैं ऐसा करनी से टाइम और पैसे दोनों की बचत होती है और साथ ही यातायात भी प्रभावित नहीं होता अमेरिका की इस से टेकनोलोजी को भारत में भी ट्राइ करना चाहिए क्या पता आप और हम रोजाना की जाम से कुछ हद तक निजात पाले इंडलेस पूल इसके नाम से ही आप समझ गए होंगे कि ये पूल कभी खत्म नहीं होता लेकिन ऐसा नहीं है दरसल इस स्विमिंग पूल को इस तरह से डिजाइन किया गया है कि तराकी करही व्यक्ति को ऐसा लगता है कि पूल का कोई आखरी छोड है ही नहीं मौडन टेकनोलोजी से बना ये अमेजिंग स्विमिंग पूल आपको एक साथ दो फाइदे देता है इसके अंदर आप एक्सरसाइज कर सकते हैं जबकि दूसरी तरफ लगजरी स्विमिंग बात का लुप्थ उठा सकते हैं एंडिलेस पूल का साइज काफी नॉर्मल होता है और ये घर के किसी कोने या बगीचे में आसानी से फिट हो सकता है इस पूल के आविशकार से लोगों ने पूराने और वेशाल स्विमिंग पूल्स का निर्मान करना काफी कम कर दिया है ज्यादातर घरों में बच्चे और बड़े इसी पूल का अनन्द उठाते हैं तो ये थी दुनिया में इस्तेमाल हो रही कुछ अदभुत और फास्ट टेकनोलोजी जिसने इंसानी जीवन को काफी हद तक आसान और सुविधाजनक बना दिया है इन में से आपको कौन सी मशीन सबसे ज़्यादा पसंद आई हमें कॉमेंट बॉक्स में जरूर बताएं अज के लिए बस इतना ही वीडियो पसंद आया हो तो इसे लाइक और शेयर करें साथी चैनल को भी सबस्क्राइब करें जैहिन दोस्तो